मैं इस समय पुणे के कोजी रेस्टोरेंट के बाहर मौजूद हूँ। ये वही रेस्टोरेंट है जहाँ पर बीते रविवार के दिन पुणे के कल्याणी नगर में नाबालिग आरोपी ने वारदात को अंजाम देने से पहले Party की थी। अपने कई दोस्तों के साथ आरोपी इस रेस्टोरेंट में ये बताया जाता है कि 9 बजे से लेकर 12 बजे तक मौजूद था, जहां पर उसे कई घंटों तक शराब जो है वो मिलती रही, परोसी गई और उसके बाद आरोपी यही नहीं रुका बल्कि इस रेस्टोरेंट का इस्तेमाल करने के बाद वो यहाँ से कुछ मीटर की दूरी पर ब्लैक पब है, उस पब में भी गया और वहाँ पर भी लगातार देर रात तक उसकी Party चलती रही। बताया ये जाता है कि उसने कुछ दिन पहले ही ट्वेल्थ का एग्ज़ाम पास किया था और उसी चीज़ को सेलिब्रेट करने के लिए नाबालिग आरोपी अपने कुछ दोस्तों के साथ पहुंचा था। लगातार कई घंटों तक Party करने के बाद आरोपी जो है वो शराब की नशे में गाड़ी में बैठता है और उसको ये पता है कि वो शराब की नशे में है, बावजूद इसके वो ड्राइविंग सीट पर बैठकर 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार में गाड़ी चलाता है, जहां देर रात रविवार के दो से ढाई बजे के बीच में ये दुखद हादसा होता है, जहां दो लोगों की मौत हो जाती है। उसके बाद पुणे के लोगों में या कहें कि पूरे देश भर के लोगों में इस घटना को लेकर जो है एक आउटरीच देखने को मिलता है, क्योंकि नाबालिग आरोपी को लेकर जिस तरीके से जुवेनाइल कोर्ट ने पहले आदेश दिया था तो उस आदेश को लेकर भी लोगों के बीच जो है वो गुस्सा जो देखने को मिला। उसके बाद जो पुलिस प्रशासन है वो सख्ती में आती है, साथ ही साथ जो एक्साइज डिपार्टमेंट है वो भी कदम उठाती है, कठोर कदम उठाती है। और कठोर कदम उठाते उठाते आप देखिए कि यहाँ पर ये गेट है कोजी रेस्टोरेंट का, एक्साइज डिपार्टमेंट की तरफ से साफ तौर पे ये नोटिस यहाँ पे लगाया गया है, ताले को सील किया गया है। और ना सिर्फ कोजी रेस्टोरेंट बल्कि जो दूसरा बार है जिसको ब्लैक बार के नाम से जाना जाता है, उस बार में भी कुछ इस तरीके का ही जो है वो तस्वीर आपको देखने को मिलेगा। लगातार एक्साइज डिपार्टमेंट और पुणे पुलिस काम कर रही है। इसके बाद पुणे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन भी हरकत में आती है और इस बार के आसपास जितने भी इस इलाके में अवैध तरीके से रेस्टोरेंट और बार चलाए जा रहे हैं उस पर तोड़क कार्रवाई की जा रही है। हमने आ, कल देखा कि किस तरीके से जो पुणे के कमिश्नर हैं अमितेश कुमार, वो ये कह रहे हैं कि लगातार इस तरीके की जो मुहिम है वो चलाई जाएगी ताकि जो घटना घटी, जो दुखद घटना घटी वो फ्यूचर में ना घटे और इसमें किस तरीके से लगाम लगाया जाए, इसको लेकर लगातार पुणे पुलिस, एक्साइज डिपार्टमेंट और पुणे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के साथ मिलकर काम करती रहेगी। हालांकि जब हमने यहाँ के स्थानिक लोगों से बात की है तो उनका ये कहना है कि चाहे वो एक्साइज डिपार्टमेंट की कार्रवाई हो या पुणे पुलिस की कार्रवाई हो या फिर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की कार्रवाई हो, ये महज कागजी कार्रवाई है, इससे होता कुछ नहीं है।
अब से कुछ दिन बाद आप देखेंगे कि ये जो पूरा का पूरा माहौल है वो फिर से बैक टू नॉर्मल हो जाएगा। तो एक बात यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है कि प्रशासन के कार्रवाई करने के बाद भी लोगों का गुस्सा अब तक इस मामले को लेकर कम होते हुए दिखाई नहीं दे रहा है। कैमरामैन अनिल संगारे के साथ कृष्णा ठाकुर, पुणे, ABP news.